हेलो फ्रेंड्स, वेलकम एक इंटो मैजिकल ट्रिक्स आज की सिशन में हम डिसकस करेंगे एक न्यू पैटन के कोडिंग डिकोडिंग तो शुरू करते हैं आज का हमारा सिशन फ्रेंड्स अगर सिशन पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड शेर करना ना भूले अगर आप अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिजिएगा तो फ्रेंड्स अगर हम क्लॉक बेस्ट और टाइम बेस्ट कोडिंग डिकोडिंग की बात करें तो इसमें दो सिशन होते हैं Mathematics and Reasoning Percentage represents either the hour और minute hand of clock on 4 Percentage किसको represent कर रहा है एक तो hour hand या फिर minute hand जो है वो कहां पे है 4 पे है Then at the rate represents either the hour और minute hand of the clock on 12 Then dollar represents either the hour or minute hand at 5 Hash represents either the hour or minute hand at 9 N represents either the hour or minute hand on 6 ठीक है Note में क्या given है The first symbol represents the hours and the second symbol represents the minutes इसका क्या meaning है Example से समझते है Time, hash, end Hash and end का क्या meaning दिया है 9 hours, 30 minutes ये कैसे हुआ अभी देखिए हाश का meaning क्या है हाश का meaning है एक तो hour hand या फिर minute hand या फिर minute hand जो है वो 9 पे होगा ये पहले है तो हम क्या ले रहे है उपर जैसे हमें given है The first symbol represents the hours पहला symbol क्या है हाश हाश represents hours तो इसका meaning है 9 पे जाके hour hand है Second symbol represents minutes इसका meaning क्या है End का meaning है एक तो hour hand या फिर minute hand छे पे रहेगा तो second में जो symbol है Second में यहाँ पे end है इसका meaning होता है कि minute hand जो है वो जाके 6 पे है ठीके अगर minute hand जाके 6 पे है तो time कितना हो रहा होगा 30 minutes हो रहा होगा तो हाश and end का meaning अभी क्या हो रहा है 9 hours 30 minutes ओके यहां तक समझ में आ गया अभी चलिए 1 by 1 question solve करते है हमारा पहला question है A train is scheduled to leave the station at harsh end बट दू टेक्निकल प्रोब्लम train has been led by 3 hours then at what time it leaves from the station तो क्या given है एक train schedule हुआ है कितने बजे छोडने के लिए harsh end ठीके harsh end का क्या meaning है 9 hours end का meaning है 6 पे रहेगा minute end तो 9 hours 30 minutes पे एक train leave होने वाला है बट दू टेक्निकल प्रोब्लम train has been led by 3 hours कुछ टेक्निकल प्रोब्लम हुआ जिसके वजे से train 3 hours late हो गया 3 hours late हो गया इसका मतलब अभी कितने बजे leave करने वाला है 9 plus 3 that is 12 hours 30 minutes में वो leave करने वाला है इतने बजे वो leave करेगा then at what time it leaves from the station 12 30 को leave करेगा और 12 30 को अगर coded form में हम लिखेंगे तो किया आएगा 12 पे आवार हेंड रहेगा तो एकदर एट then 30 minutes चाहिए हमें 30 minutes के लिए हमारा minute hand कहां पे रहना चाहिए 6 पे रहना चाहिए 12 hour 30 minutes पे हमारा train जो हे वो leave करने वाला है और उसके लिए हमारा code क्या बन रहा है at the rate end so our answer is option B अभी देखते हैं और एक question question given है a bus is scheduled to arrive at Delhi at $1 it takes 2 hours 40 minutes to reach Delhi from Ambala at what time it should depart from Ambala to arrive Delhi at least 25 minutes before scheduled time तो क्या given है एक bus is scheduled to arrive at Delhi at $1 हाश डॉलर टाइम पे एक बस देली पे पहुँचने के लिए schedule हुआ है हाश डॉलर का मिनिंग क्या है हाश का मिनिंग है 9 hours डॉलर का मिनिंग क्या है 5 पे जाके minute hand होगा 5 पे अगर minute होता है तो कितना टाइम हो रहा होगा 25 मिनिंट हो रहा होगा तो हाश एन डॉलर का मिनिंग है 9 hours 25 मिनिंट 9 hours 25 मिनिंट पे एक बस देली पे पहुँचने के लिए schedule हुआ है इट टेक्स 2 hours 40 मिनिंट तो रीच देली फ्रम अम्बाला अम्बाला से देली पहुँचने के लिए वो टाइम कितना लगाता है 2 hours 40 मिनिंट देन अड़ वाट ताइम इट सूट डिपार्ट फ्रम अम्बाला टो एराइब देली at least 25 मिनिंट बिफोर शेडूल टाइम शेडूल टाइम है 9 hours 25 मिनिंट उससे 25 मिनिंट पहले पहुँचना है तो कितने बजे पहुँचना होगा 9 बजे पहुँचना होगा ठीके और उसको अम्बाला से देली पहुचने में कितना टाइम लगता है 2 hours 40 मिनिंट तो वो अम्बाला से कितने बजे निकलेगा 9 hours minus 2 hours 40 मिनिंट कितना आ जाएगा यह आ जाएगा 60 मिनिंट यहाँ पहुचना होगा ठीके जब हम लेते हैं तो 1 hour पुरा जाएगा तो 60 मिनिंट आएगा यहाँ पे 60 minus 40 that is 20 मिनिंट यहाँ पे 8 रहे गया 8 minus 2 6 6 hours 20 मिनिंट पे वो अम्बाला से निकलेगा 6 hours 20 मिनिंट का कोड क्या बन जाएगा 6 means end ठीके 6 पे hour hand रहेगा means end हो जाएगा then 20 मिनिंट चाहिए तो हमारा minute end जो है वो कहाँ पे होना चाहिए 4 पे होना चाहिए 4 के लिए हम क्या यूज करते हैं percentage ठीके तो अभी हमारा कोड क्या बन गया end percentage so our answer is option B next question given है if a man takes 25 minutes to reach railway station and his train is scheduled at dollar percentage then at what time should he leave to reach the station 10 minutes earlier तो क्या given है if a man takes 25 minutes to reach railway station एक man को 25 minutes लगता है एक railway station में पहुँचने के लिए and his train is scheduled at dollar percentage dollar percentage time पे उसका train schedule हुआ है पहुचने के लिए dollar percentage का मिनिंग क्या है dollar means our hand जो है वो 5 पे होगा end percentage का मिनिंग क्या है minute hand जो है वो 4 पे होगा अगर minute hand 4 पे होगा तो time कितना हो रहा होगा 20 minute ठीक है तो 5 hour 20 minute पे उसका train पहुचने वाला है then at what time should he leave to reach the station 10 minutes earlier train पहुचने वाला है 5 20 को उसको 10 minutes पहले पहुचना होगा तो उसको कितने बज़े पहुचना होगा 5 10 तक उसको station पहुचना होगा और उसको घर से station पहुचने में कितना time लगता है 25 minutes तो वो कितने बज़े घर से निकलेगा 5 10 minus 25 minutes यहाँ पे 60 minutes जाएगा तो 70 minutes minus 25 minutes 45 minutes यहाँ पे 4 4 45 PM को उसको घर से निकलना होगा 4 का meaning क्या है 4 को अगर coded form में लिखते हैं तो कैसे लिखेंगे percentage ठीके 45 minutes 45 minutes के लिए हमारा minute हैं कहाँ पहोना चाहिए 9 पहोना चाहिए तो कौन सा सिंबल यूज़ करेंगे हाश so percentage हाश हो जाएगा इसका आंसर so our answer is option D next Shatabdi Express completes its journey in 6 hours with usual speed of 80 km per hour without stopping on any of the station but on Friday it has to stop 15 minutes on each of the 5 stations between Delhi and Muradabad so at what time the train will reach Delhi with its usual speed every Friday if it differs at dollar end every Friday तो क्या गिवेन है Shatabdi Express completes its journey in 6 hours with usual speed of 80 km per hour usual speed उसका क्या है 80 km per hour और उसको कितना टाइम लगता है 6 hour time लगता है देली से मुरदाबाद पहुंचने में without stopping on any of the station वो कहीं पे भी रुकनी रहा है ठीकी किसी भी station में नहीं रुकता है तो उसको 6 hours लगता है but on Friday it has to stop 15 minutes on each of the 5 station विडविन देली and मुरदाबाद Friday में क्या होता है उसको 5 station में 15 minutes 15 minutes रुकना होता है तो 5 station में अगर 15 minutes के हिसाब से रुक रहा है तो total 75 minutes उसने रुका है ठीके रस्त में पूरा 75 minutes तक उसने हर एक station में 15 15 minutes के हिसाब से रुका है 5 station में So at what time the train will reach देली with its usual speed every Friday if it differs at dollar end dollar end type पे वो differed हुआ है तो किस time पे वो देली पे जाके पहुँचेगा यह पुछा है तो dollar का मीनिंग क्या है hour hand जाके 5 पे होगा end का मीनिंग है minute hand 6 पे होगा minute hand अगर 6 पे है तो 30 minutes हो रहा होगा 5.30 पे वो depart होता है तो हमें पुछा है तो अभी वो कितने बजे देली पे पहुँचा है तो केसे करेंगे तो 5.30 था उसका यूजवल डिपरेचर टाइम वो नॉर्मली 6 आवर लगाता है पोंचने में ठीके बट अभी उसको 75 minutes total में रुकना पड़ा है तो अभी कितना टाइम लगागा 6 hour 75 minutes इसका meaning 7 hours 15 minutes इतना टाइम लगाएगा वो तो 5.30 को निकला है 7.15 minutes उसको लगेगा तो कितने बजे वो पहुँचेगा 30 plus 15 that is 45 and 7 plus 5 कितना हो रहा है 12 12.45 p.m. को वो जाके पहुँचेगा 12 का coded form क्या हो जाएगा 8 दर 8 and 45 minutes चाहिए तो minute and 9 पे होगा तो कोड है हाश 8 दर 8 हाश हो जाएगा हमारा answer So our answer is option C तो friends ये था आज का हमारा session I hope आपको इस session जरूर पसंद आया होगा अगर session पसंद आया है तो वीडियो को like and share करना ना भूले अगर आप अभी तक मेरे चैनल को subscribe नहीं किये हैं तो please मेरे चैनल को subscribe जरूर कर लिजेगा अगले session में देखेंगे बाकी कुछ tricks तब तक अप्राटिस करते रहिए Thank you